स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel BJ education में। पॉलिटी की सीरीज चल रही थी जिसका ये पार्ट फोर है। तो चलिए देखते हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर है छिहत्तर आपका, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? ठीक है, पहला है इसने बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया, उनमें से प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी। सही है। अल्पसंख्यक समुदाय जैसे ईसाई, एंग्लो इंडियन और पारसियों को संविधान सभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया गया। सही है। सी है इसका, इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया, यह आपका गलत है। ठीक है। और डी वाला है आपका, इसकी चुनाव प्रक्रिया 1935 के अधिनियम की छठी अनुसूची पर आधारित थी, कर संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता के कारण मताधिकार सीमित कर दिया गया था। सही है ये। तो इसका जो 76 का राइट आंसर जो है सी, वयस्क मताधिकार पर नहीं वर्गीय मताधिकार पर किया गया था। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 77 है, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष थे, तो ये थे आपके जे बी कृपलानी। ठीक है। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, किन्होंने की थी? तो वो की थी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया, तो वो किया गया था आपका जुलाई 1947 में। अस्सी है आपका क्वेश्चन, भारत के संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बी आर अंबेडकर जी को। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया, तो वो किया 22 जुलाई 1947 को। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? तो वो क्या गया था आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। और अगर पूरे देश में कब लागू किया गएँगे तो वो होगा आपका 26 जनवरी 1950 को। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 83 है आपका, संविधान पांडुलेखन समिति का निम्नलिखित में से कौन सदस्य नहीं था? तो कौन सदस्य नहीं था? मोहम्मद सादुल्ला थे, के एम मुंशी थे, के ए के अय्यर थे, जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 84 है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कब ब्रिटेन में एक नई सरकार बनी जिसने भारत संबंधी अपनी नई नीति की घोषणा की तथा एक संविधान निर्माण करने वाली समिति बनाने का निर्णय लिया? तो ये कब हुआ था? जुलाई 1945 में। भारत का संविधान लागू हुआ, अब ये यहाँ पे लागू हुआ बात कर रहे हैं ना, तो ये हुआ 26 जनवरी 1950। लागू कहाँ होगा? देश में ही लागू होगा, तो ये 26 जनवरी 1950 को। ठीक है।
एटी सिक्स है आपका, संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो ये किए टू एटी फोर, दो सौ चौरासी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। तो राइट आंसर आपको पहले में ही मिल गया, ठीक है। 1930 को इसी दिन क्या बन, क्या बनाया था? स्वतंत्रता दिवस के रूप में बनाया था, ठीक है। तभी 26 जनवरी को संविधान लागू किया गया। अगला आपका क्वेश्चन नंबर 88 है, ये थोड़ा आपको ब्लर हो गया है, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो अनुच्छेद थे आपके तीन सौ पिचानबे, ये आपके अनुच्छेद हो गए, और आठ अनुसूचियां थी, ठीक है, आठ अनुसूचियां थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी वाला, तीन सौ पिचानबे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। और 89 है आपका, संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो ये लगा था आपका दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, ठीक है। ये तो नाइन्थ टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं तो ये गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है आपका, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? तो ये किया गया था आपका स्वराज पार्टी ने 1924 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 91 है आपका, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को किसने चुना गया? तो ये चुना गया था आपका विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। 92 है आपका, किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? तो वो हुआ था आपका 26 जनवरी 1950। आज का अंतिम प्रश्न आपका, भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से। किन शब्दों से शुरू होती है? हम भारत के लोग, ठीक है। ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, हम भारत के लोग राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।